हेलो एवरिवन इन दिस वीडियो वी विल डिस्कस ग्रैंडी सीरीज वाट इस एक्चुली ग्रैंडी सीरीज एक बहुत बेसिक सा सम है 1-1, plus 1, minus 1, plus 1, minus 1, plus 1, minus 1 ऐसे ही infinite times तो अगर मैं डिटेल में लिखूँ तो इस क्या लिखा हुआ है, देखते हैं कि लिखा हुआ है मेरे पास में, as is equal to 1, minus, plus 1, minus 1, plus 1, minus 1, plus 1, minus 1, and so on infinite times है अब infinite times है, तो see, 1 और minus 1 अगर 2 times हुआ तो क्या था है, term cancel out हो रही है 3 times हुआ तो क्या हो गया, ये 2 cancel out हो गया, 1 बच गया फिर अगर 4 times हुआ तो ये दोनों cancel out, ये दोनों cancel out 5 times हुआ तो ये दोनों 4 cancel out, ये बच गया तो अगर मैं trend समझूँ तो let's say मैंने बोला कि मेरे पास total number of terms कितनी है total number of terms है मेरे पास में n अब n क्या है, let's say अगर मेरे पास में odd है n odd है, ठीक है अगर n odd है, तो क्या होगा पहली दूसरी term cancel out, तीसरी बच जाएगी 1st, 2nd, 3rd, 4 cancel out, 5th बच जाएगा 1st, 2, 3, 4, 5, 6 cancel out, 7 बच जाएगा तो हर case में मेरे पास में plus 1 बच ता जाएगा तो summation क्या आना चाहिए, obviously 1 आना चाहिए but n तो even भी हो सकता है बता पता थोड़ी नहीं कि infinite number है तो हो सकता है, sum हो या even हो, किसको पता ना आपको पता कि infinite क्या है, odd है या even है तो let's say even भी हो सकता है तो अब उस case में sum क्या हो जाएगा even में हमेशा term cancel out हो रही है यह दोनों cancel out, यह दोनों cancel out, यह दोनों cancel out, यह दोनों cancel out तो sum क्या जाएगा, सारी cancel out हो क्या जाएगा 0 तो अब यहाँ ना, complicated हो गया मेरे पास में एक case में sum 1 आ रहा है और एक case में 0 आ रहा है n की value odd हो हो ही तो 1, n की value even हो ही तो 0 बट n तो क्या है, infinite times का sum, n infinite है, तो क्या infinite odd है या infinite even है, तो इस question का answer तो अभी तक scientist नहीं नहीं दिया ना किसी mathematician नहीं दिया, हम दूसरी approach योस करते हैं, तो ये वाला जो मेरा तरीका था, ये तो एकदम flop हो गया, ये wrong है, 1 और 0 तो नहीं आरा answer, कैसे calculate करते हैं, new approach चलू करते है ठीक है, फिर से मैं अपनी series लिखता हूँ, एक और बार, ठीक है, ध्यान से देखिए, अगर मेरी series क्या है, ये लिखाव है, 1 minus 1 plus 1 minus 1 plus 1 minus 1 and so on, अब क्या करता हूँ मैं इस पूरी equation को, 1 में से subtract कर देता हूँ, means मैंने 1 में से, जो मेरी series S है, उसे subtract कर दिया, तो हुआ क्या, 1 minus, मेरे पास S है क्या, फिर से आज़े गए यहाँ पर, 1 minus 1 plus 1 minus 1 plus 1 minus 1 and so on, कितने दाइस infinite terms है, ठीक है, अब इसे मैं ध्यान से देखू, तो 1 minus S की value, जैसे ही मैं bracket open किया, क्या हो गया, 1 minus into 1 is minus 1, minus minus is plus 1, then minus 1, then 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 plus 1 and so on, तो first जो हमारे पास में 1 है, यह तो minus 1 से cancel out हो गया, अगर अब मैं बची हुई terms को देखू, देखे ध्यान से, क्या बचा मेरे पास में, 1 minus 1, 1 minus 1, 1 minus 1, यह क्या लिखा हुआ है, indirectly S ही तो लिखा हुआ है, infinite terms है, तो indirectly जब मैंने 1 में से S को subtract किया, तो मेरे पास में वापस से S मिल गया, I mean, same चीज मुझे दुबारा मिल गई है, तो यह मेरे पास में तो equation बन गई है, तो यहां से मैं क्या बहुत सकता हूँ, S को set ले जाओंगा, और बोलूँगा, 1 is equal to S plus S, which is equal to 2 times of S, तो यहां से हमारे पास में S की value क्या आ गई, equal to 1 by 2, तो हमारे पास में इस series का ज आरे, क्या करे, मतलब जितने भी मैंने numbers add या separate किये, सब integer थे, तो summation 1 by 2 कैसे आ गया, अब यह एकदम correct result है, इसमें कोई doubt नहीं है कि यह जो sum आता है, equal to 1 by 2 आता है, and this is a well known result, and popularly known as grandies series, कई लोग इस summation को इस तरीके से भी define करते हैं, कि we know कि n odd होगा, या n even होगा, infinite पे जो भी number होगा, वो कोई number तो होगा, तो उसके odd या even होने की probability क्या है, 1 by 2 and 1 by 2, तो अगर odd है, तो sum 1 हो जाएगा, तो 1 by 2 into 1, even है तो sum की तज़ एगा 0 है, तो 1 by 2 into 0, इन दोना probabilities का sum is equal to 1 by 2, कई लोग इस proof को इस तरीके से भी देते हैं, but this is totally shit, ये एकदम wrong है, actual proof is, जैसे हमने किया वैसे, probability distribution का यहाँ पे कोई use नहीं है, तो ये जो proof जो लोग देते हैं, वो एकदम वाहियाद proof है, ठीक है, correct proof कैसे है कि हमें, क्या करा, हमने S लिया और उसे 1 में से subject करके, then हमारे summation की value है 1 by 2, and it is popularly known as Grandy Series Sum.